हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। आज हम क्लास 3rd के हिंदी के NAS practice paper को सॉल्व करेंगे। तो कार्यपत्रक 7 है ये। नीचे दी गई कहानी के अंश को पढ़िए। स्कूल से घर आते समय नमन के हाथों में एक चिड़िया का बच्चा था। वह इसे अपने हाथों में लेकर बहुत खुश था। उसकी बहन नैन्सी भी उसके साथ थी। वह भी खुश थी। क्यों न होती, पहली बार ही तो उन्होंने किसी पक्षी को अपने हाथों से छुआ था। इस चिड़िया के बच्चे को आज सुबह ही उसके स्कूल जाने से पहले घर के एक कोने में बने घोंसले से गिरते हुए देखा था। शायद यह उसकी पहली उड़ान का अभ्यास था। तो क्या था? पहली उड़ान मतलब जब सबसे पहले चिड़िया का बच्चा उड़ता है तो उसका अभ्यास था। तो चलिए इसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं। अब नमन की बहन का क्या नाम था? तो नमन की बहन का क्या नाम था? नैन्सी। नमन स्कूल में आते समय किसका बच्चा लेकर आया? तो किसका गिरा था? चिड़िया का बच्चा। चिड़िया की आवाज करती है। चिड़िया किसकी आवाज करती है? ची ची की। हमें पक्षियों के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए? उनका शिकार करना चाहिए, उन्हें भगा देना चाहिए, उन्हें प्यार करना चाहिए, उन्हें पिंजरे में रखना चाहिए। तो कैसा करना चाहिए? उन्हें प्यार करना चाहिए। नैन्सी क्यों खुश थी? पक्षी के बच्चे को छूने के कारण, पक्षी के बच्चे के पहली बार उड़ने के कारण, पक्षी के घोंसला बनाने के कारण, पक्षी के बच्चे गिरने के कारण। तो किस लिए खुश थी? उसने पहली बार पक्षी के बच्चे को छुआ था, तो पक्षी के बच्चे के छूने के कारण। अब देखते हैं बच्चों भाग 2। नीचे दी गई कविता के अंश को पढ़िए। अगर मुझे मिलती बंदूक, क्या मिलती? बंदूक मिलती, कर देता उसके दो टूक। दो टूक कहते हैं बच्चों दो टुकड़े को। नली निकाल बनाकर पिचकारी, मतलब उसकी जो बंदूक की नली होती है उसे निकाल कर उसे पिचकारी बना लेता, उससे रंगता दुनिया सारी। सब पे फिर क्या करता? पिचकारी से रंग फेंकता। अब बच्चों नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। प्रश्न 6 है, बच्चा क्या लेना चाह रहा है? तो क्या लेना चाह रहा था? बंदूक। होली खेलने के लिए पिचकारी में क्या डाला जाता है? तो क्या डाला जाता है बच्चों? रंग। पिचकारी किस त्योहार से संबंधित है? तो पिचकारी हम कब लेते हैं? होली के त्योहार पे, तो होली से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से बंदूक कौन रखता है? तो किसके पास होती है? शिक्षक के पास तो कलम होती है।
फौजी के पास बंदूक होती है, दुकानदार के पास सामान होता है और नाई के पास कैंची होती है। तो कौन रखता है? फौजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया रंगने का क्या मतलब है? तो बच्चों, बच्चा कहता है कि दो टूक करके उसकी नली बना के पिचकारी बना लेगा और उससे दुनिया को रंग देगा। तो रंगने का क्या मतलब है? नीले पीले रंग से नहीं है, वो है संसार में खुशियां फैलाने से, कि सब में खुशियां बांटेगा। तो पहला इसका आंसर सही है, संसार में खुशियां फैलाना। अब देखते हैं भाग तीन। नीचे दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। तो चित्र में क्या क्या लिखा है? देखो यहाँ पे लिखा है खान पान, तो ये क्या है? दुकान है। किस चीज़ की? खाने पीने की। यहाँ पे देखो उसने मेन्यू लगा रखा है, उसमें समोसा है छः रुपये का, केक बीस रुपये का, चिप्स आठ रुपये की, बर्गर पच्चीस रुपये का। तो अब इसके क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं हम। चित्र देखकर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। यह दुकान किस चीज़ की है? तो किस चीज़ की थी? हमने देखा था खान पान की। आठ रुपये में कौन सी चीज़ मिल रही है? तो अभी हमने देखा था क्या मिल रहा था आठ रुपये में? चिप्स। सबसे महंगी चीज़ कौन सी है? तो सबसे महंगी चीज़ कौन सी थी? बर्गर। कितने रुपए की थी? पच्चीस रुपए की। एक चिप्स और एक बर्गर के लिए आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे? तो बच्चों चिप्स कितने की थी? आठ रुपए की और बर्गर पच्चीस रुपए का। तो आठ और पच्चीस को हम जोड़ेंगे तो कितने होंगे? तैंतीस। तो कितने रुपए की होगी? तैंतीस रुपए की जरूरत होगी हमें। नेक्स्ट है, दुकानदार पुस्तक क्यों पढ़ रहा होगा? ऑप्शन है क्योंकि कोई ग्राहक नहीं है, क्योंकि यह पुस्तकों की दुकान है। अब बच्चों पुस्तकों की दुकान तो थी नहीं, ये तो खान पान की थी। क्योंकि उसे मिठाइयों का रेट जानना है। अब वो तो खान पान की थी तो उसे मिठाइयों का रेट क्यों जानना होगा? तो ये तो ये भी गलत है। ऑर्डर लिखने के लिए पढ़ रहा है, यहाँ तो कोई था ही नहीं तो ऑर्डर क्यों लिखेगा? तो क्या था? क्योंकि कोई ग्राहक नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? के। बच्चों यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.